जय हिंद, जय भारत दोस्तों, मैं हूं अजीत फौजी सुंगरपुरिया। आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Om sports academy Tosham. दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक यूएचक्यू इनरोलमेंट के बारे में, जो कि यूनिट हेडक्वार्टर कोटा की भर्ती है रिलेशन और स्पोर्ट्स के बच्चों के लिए। तो दोस्तों, ये जो भर्ती है ये dogra regiment centre Faizabad जो उत्तर प्रदेश के अंदर है ये करेगा। तो इसके अंदर जो भर्ती है वो सोल्जर जीडी के लिए, सोल्जर ट्रेडमैन और स्पोर्ट्स के बच्चों के लिए भर्ती होगी। ये जो भर्ती है 20 अगस्त 2021 से 26 अगस्त 2021 तक चलेगी। दोस्तों, इसका शेड्यूल जो है जारी कर दिया गया है। सभी रेजिमेंट हेडक्वार्टर, यूनिट रिकॉर्ड, सभी A R O, B R O, Z R O सबको सूचित कर दिया गया है लेटर के माध्यम से। और आप देख सकते हैं ये लेटेस्ट लेटर है 2 अगस्त 2021 का, और ये इसकी जनरल इंस्ट्रक्शन बताई गई हैं the dogra regimental centre Faizabad. आपको बता दें दोस्तों, ये जो भर्ती के अंदर एक नई पॉलिसी आ गई है, जो भी मेरे भाई हैं वो ज़रूर ध्यान दें जिनके पास पुराने रिलेशन हैं। जेसीओ और ओआर के जो बच्चे 2014 आर्मी रिक्रूटमेंट एग्जाम पॉलिसी है ये, इसके तहत ही अपना ये लागू होगी। अपना जो है वो रिलेशन सर्टिफिकेट ज़रूर बनवा लें। इस प्रकार से आपके जो रिलेशन के डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन पहले होती है आजकल, उसके बाद ही एडमिट कार्ड वगैरह दिए जाते हैं और सेंटर में भर्ती होने के बाद ट्रेनिंग पे चढ़ाया जाता है। तो दोस्तों, इसका शेड्यूल अभी आपको बता दें, जो भी मेरे भाई इस भर्ती में जा रहे हैं वो 20 अगस्त को, 20 अगस्त 2021 को सुबह 4 बजे अपने सभी डॉक्यूमेंट लेकर निर्मल गेट है the dogra regiment centre Faizabad के अंदर, वहाँ पर पहुँच जाना है। सभी दोस्तों को जो भर्ती में जा रहे हैं इसका शेड्यूल ज़रूर देख लें, जो जो जिस जिसके लिए लागू है ये भर्ती। सबसे पहले तो ये भर्ती है जो वो कुछ हिमाचल प्रदेश कैंडिडेट्स के लिए है। ये 20 अगस्त से 21 अगस्त चलेगी इनकी भर्ती, जो हिमाचल प्रदेश के कैंडिडेट हैं उनके लिए। इनके पहले डॉक्यूमेंट चेक होंगे, फिजिकल टेस्ट होगा, फिजिकल मेजरमेंट होगा, डॉक्यूमेंट होंगे। उसके बाद जे एंड के और पंजाब के कैंडिडेट्स के लिए है, इनका भी 22 अगस्त से 23 अगस्त तक ये शेड्यूल चलेगा। और इसमें आपके पहले डॉक्यूमेंट चेक होंगे, फिजिकल टेस्ट होगा, फिजिकल मेजरमेंट और डॉक्यूमेंटेशन होंगे। इस प्रकार से स्पोर्ट्समैन डॉक्यूमेंट चेकिंग ओनली, जो भी बच्चे हैं वो स्पोर्ट्समैन के हैं वो ध्यान दें भाई, यहाँ पर सभी पूरे भारत के स्पोर्ट्समैन नहीं हैं। यहाँ पर हिमाचल प्रदेश, पंजाब और जे एंड के के स्पोर्ट्समैन के लिए भर्ती है ये, और ये 23 अगस्त को 2021 को होगी, इनके डॉक्यूमेंट चेक होंगे।
और जो भी ट्रेडमैन और स्पोर्ट्समैन कैंडिडेट हैं उनका फिर फिजिकल टेस्ट होगा, फिजिकल मेजरमेंट होगा, डॉक्यूमेंटेशन होंगे और फिर 27 अगस्त से सभी का मेडिकल चलेगा। इस प्रकार से मेडिकल एग्जामिनेशन 27 अगस्त 2021 से। जो रिटन एग्जामिनेशन है वो आपका 31 अक्टूबर 2021 को होगा और जो आपकी मार्किंग वगैरह है वो 3 नवंबर 2021 को और आपकी जो है मेरिट लिस्ट 8 नवंबर तक जारी कर दी जाएगी 2021 तक। तो जो भी भाई ये भर्ती में जा रहे हैं इसका शेड्यूल ज़रूर चेक कर लें। इसके अंदर आपको बता देते हैं अभी जो सोल्जर जीडी के लिए कौन-कौन जा सकता है। वो हिंदू डोगरा कैंडिडेट हों जो बिलोंग करते हों जम्मू कश्मीर से, हिमाचल प्रदेश से, होशियारपुर से, गुरदासपुर से, नवान शहर से, रोपड़ डिस्ट्रिक्ट पंजाब, इस प्रकार से सभी यहाँ पर भर्ती में जा सकते हैं। उसके अलावा भी ये residents of the UT states outside within India, जो डोगरा कैंडिडेट हैं वो दूसरी स्टेट से जो कहीं भी रह रहे हैं वो सभी डोगरा, जो हिंदू डोगरा हैं वो जा सकते हैं भाई। उसके अलावा स्पोर्ट्समैन जो हैं, स्पोर्ट्समैन वो जीडी में ही भर्ती देख सकते हैं। आपको पता ही है उसके लिए 10वीं पास होना चाहिए और 17.5 साल से ते 21 साल तक उम्र होनी चाहिए। और ये जो हैं स्पोर्ट्समैन कहाँ के, हिमाचल प्रदेश के, जम्मू कश्मीर के, होशियारपुर, गुरदासपुर, नवांशहर, रोपड़ डिस्ट्रिक्ट पंजाब, आउटस्टैंडिंग प्लेयर। और ये सभी प्लेयर क्या हैं इसके लिए बताया गया है कि जो आउटस्टैंडिंग प्लेयर हैं वो वॉलीबॉल के, हैंडबॉल के, hockey, basketball, air pistol, air rifle, इस प्रकार से ये सभी यहाँ पर dogra regiment centre में रिपोर्ट करें 23 अगस्त को। इनका स्क्रीनिंग टेस्ट होगा 23 अगस्त को। जो स्पोर्ट्समैन के बच्चे हैं ये पूरी इंडिया के ना जाएं भाई। यहाँ पर क्या है, बहुत से बच्चे चले जाते हैं, पता नहीं होता स्पोर्ट्स की भर्ती सुनकर, तो ये नोट कर लें, यहाँ पर सिर्फ इन्हीं को बुलाया गया है जो मैंने बता दिए। उसके अलावा सोल्जर ट्रेडमैन, जितने भी सोल्जर ट्रेडमैन हैं जो रिलेशन के बच्चे हैं वो ही जाएँ, इसमें ओपन भर्ती नहीं है ये। यहाँ पर सिर्फ एक्स सर्विसमैन और सर्विंग के भाई और बेटे जो ट्रेडमैन में भर्ती देख सकते हैं और वैकेंसी लिमिटेड होती है। इसमें ट्रेडमैन में एक ही वैकेंसी है सैप की। उसके अलावा आप इसमें देख सकते हैं एक ट्रेडमैन एक 10वीं पास होता है, एक 8वीं पास होता है। इस प्रकार से इसमें उसके बाद बताया गया प्रायोरिटी किसको दी जाएगी। उसके बाद आप ध्यान से इस लेटर को पढ़ लेना, जिस भाई को समझ में नहीं आई हमें व्हाट्सएप करके पूछ सकता है। ये प्रायोरिटी बता रखी है 1 2 3 4 5 कहाँ तक किस किस को मिलेगी। उसके अलावा इसमें क्राइटेरिया बता रखा है एनरोलमेंट का, क्या क्या डॉक्यूमेंट लेकर जाना है भर्ती में। इसके लिए आप हमारे ऊपर आइकॉन बटन पर प्रेस कर देख सकते हैं इस वीडियो को, जिसमें हमने बता रखा है क्या क्या डॉक्यूमेंट लेकर जाने हैं भर्ती में।
तो आपके स्क्रीन के ऊपर एक आइकॉन बटन देखो आप ऊपर कॉर्नर में, वहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों एज क्राइटेरिया बताया गया है सोल्जर जीडी के लिए साढ़े सत्रह साल से इक्कीस साल तक, जिसकी एज कट ऑफ है एक अक्टूबर 2000 से लेके एक अप्रैल 2004। और सोल्जर ट्रेडमैन के लिए है साढ़े सत्रह से तेईस साल, एक अक्टूबर उन्नीस सौ अठानवे से लेकर एक अप्रैल 2004 तक। इस प्रकार ये एज कट ऑफ बताई गई है भर्ती के अंदर। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ का बताया गया है दोस्तों, जो आपकी मार्कशीट और रिलेशन सर्टिफिकेट में तीन सौ छियासठ दिन से ज़्यादा का फ़र्क नहीं होना चाहिए। अगर है इससे ज़्यादा तो चलेगा नहीं, और इसमें फ़र्क है तो एक दस रुपये का जुडिशियल स्टाम्प पेपर देना होगा तो वैलिड हो जाएगा। उसके अलावा बताया गया है कि जितने भी नाम में स्पेलिंग होती है फादर में, कैंडिडेट्स के नाम में, तो वो एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। उसके लिए आपको जो भी है वो दस रुपये का एक स्टाम्प पेपर देना पड़ेगा और आपका ये मान लिया जाएगा जो आपका सरनेम है, ये चीज़ें। उसके बाद बताया गया है जो मैरिड स्टेटस है, जो शादी, जो लड़के शादी कर लेते हैं वो 2008 रूल के मुताबिक इसमें अनमेरिड आदमी भर्ती हो सकता है। तो 21 साल से पहले जिसने भी शादी कर रखी वो एलिजिबल नहीं है। यहाँ पर एलिजिबल वही है जिसका भाई शहीद हो गया है कोई भी युद्ध के अंदर या कहीं भी, उसके बाद उसने विडो से शादी की है तो वो वैलिड है, यहाँ पर उसको छूट दी जाएगी। उसके अलावा रिलेशन सर्टिफिकेट के बारे में बताया गया है जो यूएचक्यू कोटा के एप्लीकेबल हैं कि एक सन और एक रियल ब्रदर, जो वो सर्विंग मैन का हो चाहे एक्स सर्विस मैन का हो, उसके लिए छूट है यहाँ पर। और इसमें जो है जो सन है वो उसको बोनस मार्क भी मिलते हैं एक सन को। उसके अलावा दूसरे सन के लिए बताया गया इनरोलमेंट ऑफ सेकंड सन के लिए उसको बोनस मार्क नहीं दिए जाएंगे, बाकी वो भर्ती में पार्टिसिपेट कर सकता है, उसको छूट मिलेगी पीएफटी और पीएमटी में रिलैक्सेशन मिलेगा जो भी लागू है वो आप देख सकते हैं नीचे इस चार्ट में नीचे हैं किस किस को कितना रिलैक्सेशन लागू होता है। एलिजिबिलिटी ऑफ स्पोर्ट्समैन के लिए बताया गया है कि जो सर्टिफिकेट्स है वो तीन साल का ले लेंगे, लेकिन उसके लिए शर्त रखी गई कि वो ट्रेनिंग ईयर क्या है, दो बीस इक्कीस और इक्कीस बाईस का ही होना चाहिए ट्रेनिंग ईयर में भर्ती। अगर इसके बाद होती है तो फिर वो दो साल का ही चलेगा, दो साल है सेट स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट की वैधता। इस प्रकार से दोस्तों आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन बताई गई है। सोल्जर जीडी के लिए दसवीं पास, सोल्जर ट्रेडमैन दसवीं पास भी हैं और आठवीं पास। आठवीं पास के लिए हाउस कीपर और मैस कीपर की वैकेंसियाँ होती हैं।
उसके अलावा दोस्तों ये पूरे चार्ट में नीचे सब कुछ बता रखा है, किसको कितनी छूट लागू है, कितनी हाइट वेट चेस्ट, पूरा आप चार्ट देख सकते हैं। उसके बाद फिजिकल का बता रखा है। उसके बाद आप नीचे देख सकते हो टैटू पॉलिसी वगैरह हैं और जो कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल्स हैं, इंस्ट्रक्शन वो बता रखी हैं, आपको क्या लेकर जाना है क्या नहीं लेकर जाना। तो इस लेटर को हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर लेना और ध्यान से पढ़ लेना। जिस भाई को भी समझ में ना आए तो हमें व्हाट्सअप करके पूछ सकता है। बाकी हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब पक्का करें। हम आपको समय-समय पर इस प्रकार की ज़रूरी जानकारी देते रहेंगे। बाकी बेस्ट ऑफ लक दोस्तों जो भर्ती में जा रहे हैं उनके लिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटी के निशान को दबाना ना भूलें।